समस्या है, परेशानी है, दुविधा है, अंधेरा है, कष्ट है, तो क्या समाधान नहीं है? बिल्कुल है। अगर दर्द है तो उसका भी समाधान है, अगर अंधेरा है तो उसका समाधान है प्रकाश, अगर बीमारी है तो उसका समाधान है इलाज, अगर परेशानी है तो उसका समाधान है ईश्वर की भक्ति। तो हर समस्या का समाधान इस धरती पर है, बस हमें पता नहीं है कि कौन सी समस्या का दवा कौन सी है। जैसे हनुमान जी थे, लक्ष्मण जी को जब नागपाश में बांध दिया था मेघनाथ ने, तो हनुमान जी को संजीवनी बूटी नहीं पता थी, तो पूरा पहाड़ ले आए। तो वो तो हनुमान जी थे, वो तो ज्ञानी थे, हम और आप उतने ज्ञानी नहीं हैं। उन्होंने फिर भी वो पूरा पहाड़ उठा लाए, क्योंकि उन्हें भी समझ में नहीं आया कि कौन सी ये लूं कि वो लूं। तो सोचिए, वो जब भगवान होकर पहचान नहीं पाए अपनी समस्या का हल, तो हम और आप इंसान होकर अपनी परेशानियों का हल नहीं ढूंढ पाते हैं। लेकिन इस वीडियो में मैं आपकी परेशानी का हल बताऊंगा। आपको पूरा पहाड़ उठाने की आवश्यकता नहीं है, आप पहाड़ में से संजीवनी बूटी अपने लिए ढूंढ लेंगे। तो आइए मित्रों, शुरू करते हैं आपके लिए, आपकी राशि के लिए समस्या का, जो समस्याएं आपके जीवन में चल रही हैं उनका हल कौन करेगा, कैसे करेगा, किस दिशा से होगा, कौन सा इंसान करेगा, कौन सा भगवान करेगा, कौन सा ग्रह करेगा, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। इस वीडियो के बाद आपकी परेशानियां खत्म। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने सभी प्रिय दर्शकों का। आप लोग चैनल से जुड़िए और इस चैनल से जुड़ने का मतलब है समस्याओं की समाप्ति। रावण ने मां सीता का हरण किया, एक बुरा काम किया। राम ने उनका वध किया। राम ने बुराई पर सच्चाई की जीत को कायम किया। तो ऐसे ही आपके जीवन में जो बुरा है उसका अंत इस वीडियो में लिखा है, जो मैं आपको बताऊंगा। तो आइए शुभारंभ करते हैं और अपनी समस्याओं का अंत जान लेते हैं, क्योंकि हमें यही नहीं पता है कि हमारी समस्या का अंत क्या है, उसका समाधान क्या है। बात करते हैं आपकी राशि तुला की। तो तुला राशि वाले इस गोचर कुंडली को देखें। लग्न में बैठे हुए हैं केतु और उससे ठीक सप्तम भाव में बैठे हैं राहु, और फिर बारहवें जहां पे बारह नंबर लिखा हुआ है वहां पर गुरु बैठे हैं और उसके बाद ग्यारह नंबर में शनि बैठे हैं। ये ग्रह हमने इसलिए आपको दिखाया क्योंकि ये जो ग्रह है ये लंबे समय तक एक स्थान पर रहते हैं। तो तुला राशि यानी शुक्र की राशि, शुक्र तो सुख सुखों के कारक ग्रह हैं। वर्तमान में आपकी राशि में केतु है, राहु सप्तम में है, शनि पंचम में है, गुरु छठे में है।
ये ग्रह बढ़िया स्थिति में है, ग्रह अच्छी मजबूत स्थिति में है, लेकिन फिर भी परेशानी है, फिर भी दुख है, फिर भी हम परेशान हैं। आज से नहीं परेशान है, पिछले कई सालों से परेशान हैं। एक ने कहा ये वाली पूजा कर लो, दूसरे ने कहा वो वाली पूजा कर लो, तीसरे ने कहा ये वाला हवन कर लो, चौथे ने कहा इधर चले जाओ, पांचवें ने कहा उधर चले जाओ, लेकिन सब कुछ कर लिया लेकिन रिजल्ट नहीं मिला, क्योंकि आपको पता ही नहीं था कि आपकी समस्या का हल क्या है। आप भटक रहे थे, अब भटकने वाला काम हो गया बंद। तो कुछ दिनों से जो आपकी समस्याएं चल रही थी, आप परेशान थे, आप समस्याओं के उपाय की तलाश में थे, लेकिन सटीक उपाय नहीं मिल रहा था। तो आइए अब आपको मैं सटीक उपाय बताता हूं। जहां पर सात नंबर लिखा है, इस कुंडली में ध्यान से देखते रहिए, कुंडली आपके साथ साथ चलेगी। जहां पर सात नंबर लिखा हुआ ये है आप, यानी तुला लग्न के या तुला राशि के इंसान। अब तुला जहां लिखा उसके बाद दूसरा भाव आता है आठ नंबर, जहां भाव आता है जहां लिखा है आठ नंबर। ये आठ नंबर क्या है? आठ नंबर का मतलब है धन, यानी कि जो आप कमाते हैं कितना धन जोड़ पाएंगे, प्रॉफिट, प्रॉफिट में बचत कितनी है, बैंक बैलेंस कितना है, और आपकी वाणी और आपके परिवार का। जहां पर नौ नंबर लिखा हुआ है वो है भाई बहन, पराक्रम का भाव, साहस, क्योंकि जिसके अंदर ताकत है वही तो इस दुनिया में लड़ सकता है। फिर जहां पर दस नंबर लिखा हुआ है वो भाव है परिवार का, प्रॉपर्टी का, मां का। जहां पर ग्यारह नंबर लिखा हुआ है वो भाव है प्रेम संबंध का, संतान का, उच्च शिक्षा का, कहीं ना कहीं लक का भी ये भाव आ जाता है। फिर इसके बाद जहां पर बारह नंबर लिखा हुआ है वो भाव है रोग ऋण रिपु का, यानी कि छठा भाव परेशानियों का। जहां पर एक नंबर लिखा हुआ है ये सप्तम भाव हो गया, ये है वैवाहिक जीवन का, प्रेम संबंध का, वैवाहिक पार्टनरशिप का, मित्रता का। मित्रता पंचम भाव से भी देखी जाती है। फिर उसके बाद अगले भाव में चले गए जहां पे दो नंबर लिखा अष्टम भाव, यानी कि कष्ट, परेशानी, जीवन में जो भी कष्ट आते हैं, जो भी दुख आता है, उसका भाव है ये। फिर जहां पे तीन नंबर लिखा हुआ है ये भाव क्या है? भाग्य का, उन्नति का, तरक्की का। फिर जहां पर चार लिखा हुआ है ये कर्म का भाव है, जो हम नौकरी और व्यापार करते हैं उसका भाव है। फिर जहां पर पांच नंबर लिखा हुआ है ये प्रॉफिट, फिर नौकरी व्यापार किया तो उससे क्या कमाया, जो अर्निंग्स, प्रॉफिट का भाव है। फिर उसके बाद जहां छह नंबर लिखा हुआ है ये भाव है मुक्ति का, कष्टों की मुक्ति का, यानी कि खर्चे का भाव है। मुक्ति का मतलब मुक्त हो गए, खर्च हो गए। ये आपने भाव समझ लिए। अब परेशानी शुरू कहां से हुई, ध्यान से देखिएगा। परेशानी शुरू हुई अष्टम भाव से, जहां पे दो नंबर लिखा हुआ है, यानी कष्ट। हमने बोला ये भाव कष्ट का है। जब ये भाव कष्ट का है तो इसका अगला भाव जो है जहां पर तीन नंबर लिखा हुआ है वो भाव है कष्टों से मुक्ति का। यानी दो नंबर में हमें कष्ट मिले अष्टम भाव से, नवम भाव से उस कष्ट का इलाज मिल गया। और यहाँ पे जो नवम भाव है वहां पे क्या लिखा हुआ है, तीन नंबर। तीन नंबर यानी कि बुध।
तीन नंबर यानी कि बुध, यानी कि मिथुन राशि, और मिथुन राशि का स्वामी हो गया बुध, और बुध और शुक्र की बहुत अच्छी दोस्ती भी है। तो पहला ग्रह हमें कौन सा मिला जो हमारे भाग्य को चमका सकता है, जो हमारे भाग्य में आने वाली बाधाएं हैं उनको दूर कर सकता है, वो है बुध। और आगे बढ़ते हैं, अब बारहवें भाव की तरफ चलते हैं। बारहवां भाव जहां पर छह नंबर लिखा हुआ है। अब कष्ट किसको है? कष्ट किसको होता है? कष्ट आपको होता है, हमारे शरीर को होता है, चाहे शारीरिक कष्ट हो, चाहे मानसिक कष्ट हो, चाहे पैसे का कष्ट। भाई पैसे कम है तो भी तो हमारी कष्ट हो रहा है, बीमारी है तो भी शरीर को कष्ट हो रहा है, कोई अनबन है तो भी शरीर को कष्ट हो रहा है। तो सारे कष्ट इस जीवन में झेलता कौन है? हमारा शरीर। ये बाल से लेकर नाखून तक हम कष्ट झेलते हैं। तो इस शरीर के कष्टों की मुक्ति कौन देगा? इस शरीर के कष्टों की मुक्ति देगा बारहवां भाव, यानी कष्ट मुक्त, यानी मोक्ष मिल गया। हम पूरे जीवन भागते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, अनेक काम करते हैं, लेकिन हमारी मुक्ति क्या है? मृत्यु। मृत्यु भी एक अटल सत्य है। एक किसी ने कहा है, जिस मरने से जग डरे मेरे मन आनंद, कब मरियो कब पाहियो पूर्ण परम आनंद। तो मृत्यु पूर्ण परम आनंद है, लेकिन अब मृत्यु भी एक सत्य है। तो यहाँ हमारे कष्टों से, हमारे कष्ट जो है वो मृत्यु को प्राप्त हों। आप यही चाहते हैं ना कि आपके जो जीवन के कष्ट है वो मृत्यु को प्राप्त हो जाएं, आपके कष्ट मर गए तो आप जीवित हो गए, आप खुशहाल हो गए। तो जहां पर बारह नंबर है वहां पे बारह, जो बारहवां भाव है वहां पे छह नंबर लिखा हुआ है। तो छह नंबर का मतलब हो गया कन्या राशि, और कन्या राशि के स्वामी भी हो गए बुध। तो आपके लिए दोनों ग्रह के स्वामी जो आपके भाग्य को उठा सकते हैं और आपके कष्ट को मिटा सकते हैं, वो कौन सा ग्रह निकला? बुध ग्रह निकला। तो बुध ग्रह ही आपके कष्टों का सलूशन देगा। अब हमें कौन से ग्रह को मजबूत करना है? बुध ग्रह को। ये आपको समझ में आ गया। अब आपकी कौन सी ऐसी दिशा है जहां से आपका भाग्य जागेगा और कौन सी ऐसी दिशा है जहां से कष्ट खत्म हो जाएंगे? तो पश्चिम दिशा से भाग्य जागेगा, दक्षिण दिशा से कष्ट मुक्त हो जाएंगे। तो पश्चिम दिशा की तरफ आप उन्नति करेंगे, दक्षिण दिशा से कोई ऐसी सहायता मिलेगी जिससे आपकी बीमारियों को खत्म होने का रास्ता दिख जाएगा, यानी कष्टों का की मुक्ति हो जाएगी। अब आपकी सहायता कौन करेगा इस दुनिया में? इस दुनिया में आप किसके पास हाथ फैलाएं, भैया मेरी मदद कर दो जब परेशानी में हो? तो आपकी मौसी, आपकी चाची, आपकी भतीजी, आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी बुआ, या जो हिजड़े होते हैं, किन्नर होते हैं, ये आपकी मदद करेंगे। चाहे वो रियल बुआ हो या मौसी हो या फिर कजिन हो या फिर उस उम्र की महिला।
तो किसके पास मदद के लिए जाइए? इनके पास मदद के लिए जाइए। उपाय क्या है? अब नवम भाव जो है भाग्य का भाव है। नवम भाव के स्वामी होते हैं देवगुरु बृहस्पति, और काल पुरुष की कुंडली में देखेंगे तो देवगुरु बृहस्पति बारहवें भाव के भी स्वामी है, क्योंकि वहां पे बारह नंबर की राशि आती है, मीन राशि। तो अब आपको कुछ उपाय बता रहा हूं। उपाय क्या करना है, या तो ये सारे उपाय कर लीजिए या इनमें से कुछ एक एक उपाय कर लीजिए तो भी आपका भला हो जाएगा। तो पहले तो अपनी मौसी, चाची, भतीजी, बहन, बेटी, बुआ और किन्नरों की सेवा करनी है, इनसे आपको मदद मिलेगी। दूसरा उपाय क्या करना है, तिरतालीस दिन, 43 डेज तक चावल को हल्दी से पीले करके थोड़े से एक मुट्ठी चावल या दो चार दाने चावल, साबुत चावल जल प्रवाह करें बहते हुए पानी में दिन के समय, 43 डेज। ये नहीं कर सकते हैं तो महिलाएं हो, महिलाएं हो या पुरुष हो, दोनों कर सकते हैं। 100 दिन तक अपनी नाक का छेदन कराएं और उसमें चांदी का एक तार डाल लें 100 दिन तक। आपको बुध की कृपा बरसती रहेगी सारी जिंदगी। ये पूरी जिंदगी में एक ही बार उपाय करना है 100 दिन का। ये भी नहीं कर सकते हैं। वैसे ये सबसे सर्वश्रेष्ठ उपाय है। इस उपाय को करके थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है, महिलाओं के लिए तो कोई खास दिक्कत नहीं है, लेकिन पुरुषों को शायद थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। तो वो क्या करे, गुरु की सेवा करे। कौन गुरु है? पिता गुरु है, शिक्षक गुरु है, धर्म गुरु जो गुरु है, इनकी सेवा करें। और सबसे बड़ा गुरु कौन है? भगवान। उनकी सेवा करें, उनके मंदिर में सेवा करें, उनके जहां भगवान रहते हैं वहां की सेवा करें। केसर का टीका माथे पे लगा सकते हैं। जहां कहीं मंदिर या कोई धर्मशाला या कोई भी ऐसी धार्मिक चीज बन रही वहां पर रेत यानी बालू जिसको बोलते हैं, बालू या रेत, उसका दान करें। इतना कर लेंगे तुला राशि वालों के जीवन से कष्ट छू मंतर हो जाएगा। अब आप कहेंगे सिर्फ इतना करने से हो जाएगा, तो मैं एक बात और भी कहूंगा कि अपनी जन्म कुंडली की जांच जरूर कराएं। अब एक ग्रह सारे कष्ट दूर नहीं कर सकता, ये राहत जरूर दे देगा, लेकिन जब आपके सभी ग्रह मजबूत, जब एक ग्रह आपको राजा बना सकता है, तो ऐसे ही जब आपके बाकी ग्रह मजबूत हो जाएंगे तो समझ लीजिए आप तो कहां से कहां पहुंच जाएंगे। तो अगर आप थोड़ी सफलता चाहते हैं तो बुध को मजबूत कर लीजिए, अगर आपको संपूर्ण सफलता चाहिए तो अपनी जन्म कुंडली की जांच कराइए और सभी ग्रहों को मजबूत करिए, फिर आपकी ऐसी सफलता होगी जो जबरदस्त सफलता हो। ऐसी सफलता जैसे भगवान श्री राम ने जब रावण का वध किया था तो उसके बाद जब अपने घर वापस आए थे तो दीपावली का उत्सव हुआ था, तो ऐसे दीप जलेंगे आपके, सफलता के दीपक जलेंगे। सोचिए कितना बढ़िया वक्त होगा। दूसरी बात, आपको पहली बात समझ में आ गई, कुंडली की जांच कराइए, दिए गए नंबरों पर संपर्क करिए। मैं आपको बाकी ग्रहों को भी मजबूत करने के उपाय बताऊंगा आपकी कुंडली के हिसाब से, और आपकी कुंडली में बुध कहाँ बैठे हैं वो भी बताऊंगा, उसके उपाय भी।
तीसरा या दूसरा बात करें, क्या करना है, आपको मुझ पर विश्वास करना है, जो मैं कह रहा हूं इसको मानिएगा। अगली बात क्या है? अगली बात यह है कि जो भगवान है, आप चाहे राम को माने चाहे श्याम को माने, या माँ दुर्गा को माने या माँ सरस्वती को माने, जिसको, जिसमें भी आपकी भक्ति हो, जिसमें भी आपका विश्वास हो, उनके सामने हाथ जोड़कर प्रार्थना करें और उनसे ये कहें, हमारे कष्टों को मिटाओ, हमारे कष्टों को माफ, क्योंकि भगवान ही है जो कष्ट मिटा सकता है, ग्रह कष्ट नहीं मिटा सकते। ग्रह जो है वो टेम्परेरी बेल दिला सकते हैं, लेकिन माफी कौन दे सकता है? जैसे किसी को फांसी हो जाती है तो माफी कौन दे सकता है? राष्ट्रपति साहब। तो ऐसे ही भगवान के सामने नाक रगड़िए, हाथ जोड़िए, भगवान मेरे कष्टों की माफी दे दो, तो वही माफ कर सकते, किया तो किया, नहीं किया तो नहीं किया। अगला काम आपको क्या करना है? अपने आप पर विश्वास रखना है और मेहनत करनी है और आलस नहीं करना है और अपने परिवार में खुशहाली बना के रखनी है, क्योंकि परिवार ही पहली सीढ़ी होती है सफलता की। जिसके परिवार में किच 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 किच, वहां पे कभी सफलता नहीं आ सकती। क्योंकि अगर आप परिवार में अपनी ही बात कर लें, अगर परिवार में आप अपनी बहन बेटी बुआ से लड़ेंगे तो बुध अपने आप खराब हो जाएगा। तो परिवार में हर ग्रह जो है वो कोई ना कोई रिश्ता है आपका। तो हर ग्रह को मजबूत करने का एक सबसे सरल तरीका होता है परिवार और रिश्तेदार और दोस्त यार, जो भी आपके आसपास लोग हैं, इन सबसे अच्छे रिश्ते रखिए, ग्रह मजबूत हो जाएंगे बिना कुछ किए ही। उम्मीद करता हूं आपको मेरी बात समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जरूर लिखिएगा और अपनी जन्म कुंडली की जांच कराने के लिए दिए गए नंबरों पर संपर्क करें। नमस्कार।